तो यहाँ पर लेकर आ गए हैं class 10th English का एक और इम्पॉर्टेंट unseen passage. बच्चों class 10th English में हम आपको उतना unseen passage दे रहे हैं जितने से आपका बोर्ड एग्जाम में जो भी पैसेज आए वो आप कर लें। इसलिए ये हमारे unseen passage की श्रृंखला का तीसरा unseen passage होने जा रहा है। आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, मेरा विश्वास करिए अगर आपको अंग्रेजी में कुछ नहीं आ रहा है, जितना वीडियो मैं class 10th English का बनाऊंगा, अगर आप पूरा का पूरा वीडियो देखते हैं तो आप ये मान के चलिए कुछ नहीं आने के बावजूद भी आप 50 से अधिक अंक अंग्रेजी में प्राप्त करेंगे 70 में, और ओवरऑल आपका नंबर 80 से ऊपर ही आएगा इंग्लिश में। अगर आप पहले से बहुत कुछ जानते हैं तो ये मान के चलिए 95 प्लस आप इंग्लिश में बनाने जा रहे हो, लिख कर ले लो। तो चलिए बिना किसी देरी के च-, जो है वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक बच्चों, आपके सामने यहाँ पर दिख रहा है unseen passage 3। Unseen passage 3 का मतलब होता है ये तीसरा unseen passage है, इससे पहले दो unseen passage प्लेलिस्ट में हैं, आप देख सकते हैं। ये वो वाले unseen passage हैं जिसमें जो है आपके ऑप्शनल प्रश्न जो दिए रहते हैं शुरू का 3 क्वेश्चन, उस वो वाला है। आपका जो उत्तर लिखने वाला unseen passage है वो बाद में आएगा, पहले आप ये वाला unseen passage देखिए। तो आपको मालूम होता है कि इसमें क्या होता है, ये जो unseen passage दिया जाता है इसको बड़े ध्यान से पढ़कर इसमें 3 प्रश्न आते हैं, उन 3 प्रश्नों का ऑप्शन जो रहता है उस आप सही ऑप्शन को हमें क्लिक करना पड़ता है। तो चलिए पढ़ते हैं। ये मान के चलिए अंग्रेजी आपको बहुत कम आती है तो मज़ा बहुत ज़्यादा आएगा पढ़ने में। ठीक, चलिए देखते हैं। ठीक है, बहुत ध्यान से समझिए। लिखा क्या है, the last half. बच्चों लास्ट का मतलब क्या होता है, अंत या आखिरी। हाफ का मतलब क्या होता है, आधा। तो आखिरी आधा, तो आप बोलेंगे यहाँ पर आखिरी आधा ऑफ my life यानी मेरे जीवन का, वाज स्पेंड, स्पेंड माने खर्च हुआ, बीता, तो मतलब मेरे जीवन का आखिरी हिस्सा जो है खर्च हुआ या बीता। At one of the those मतलब कि उन, मतलब दोज माने उन, पेनफुल इपोस, पेनफुल इपोस का अर्थ होता है उन दर्दनाक युगों, अ, दर्दनाक युगों में, ऑफ ह्यूमन हिस्ट्री यानी मानव इतिहास। ठीक है, मानव इतिहास मतलब कि जो है उसमें, अ, उसके मतलब कि एक दर्दनाक युगों में से मेरा, मेरे जीवन का आ-, आखिरी आधा हिस्सा जो है बीता है, इसका ये अर्थ होगा। अच्छा ठीक है, एक बार फिर से बड़े प्यार से बहुत ही ध्यान से इतने का अर्थ निकालते हैं। क्या लिखा है, the last half of my life was spend यानी मेरे जीवन का आखिरी आधा हिस्सा खर्च हुआ या व्यतीत हुआ।
किसमें, at one of those painful epochs of human history, यानी मानव इतिहास के उन दर्दनाक, पेनफुल का मतलब होता है दर्दनाक, इपोच का मतलब होता है युगों में, यानी मानव इतिहास के उन दर्दनाक युगों में बीता। आगे लिखा है, ठीक, ड्यूरिंग यानी जिसके दौरान, आपने पढ़ा होगा ड्यूरिंग यानी चलते समय, जिसके दौरान विच द वर्ल्ड यानी दुनिया, आ, यहाँ पर लिखा है ना सीम्स दिखती है, टू बी गेटिंग वोज यानी बदतर, जिसके दौरान दुनिया बदतर होती दिख रही थी। ठीक, बहुत बढ़िया। अब बच्चों आगे लिखा है where past victories which had seemed, seemed to be definitive have turn out, आगे लिखा है ना टर्न आउट, ध्यान से देखिए यहाँ पर, ओनली टेम्परेरी। इसका अर्थ क्या होगा बच्चों? इसका अर्थ होता है वेयर पास्ट। वेयर पास्ट का मतलब क्या होता है? वेयर माने जहां, पास्ट मतलब पिछली, और विक्ट्रीज मतलब जीते, जहां पिछली जीते, विच हैड सीम्ड यानी दिखाई दिख-, देती हैं, दिखती हैं, कैसी, to definite, uh, definitive have turn out be only temporary, यानी जो पिछली जीतें निर्णायक लगती थी वो केवल अस्थायी साबित हुई। सीम्ड माने दिखती हैं, साबित हुई। आगे लिखा है बच्चों व्हेन आई वाज, व्हेन माने फिर होगा जब, आई मतलब मैं, वाज माने था, जब मैं था यंग विक्टोरियन, यानी जब मैं जो है युवा विक्टोरियन था, तो यहाँ पर लिखा है ना युवा विक्टोरियन था, तो आगे लिखा है ऑप्टिमिज्म। ऑप्टिमिज्म का मतलब होता है आशावाद। जब मैं युवा मतलब कि विक्टोरियन था तो आशावाद यानी जो आशा की किरणें होती हैं, वाज टेकन फॉर ग्रांटेड यानी उसको हल्के में लिया जाता था। तो आशावाद को क्या किया जाता था? हल्के में लिया जाता था। अगले लिखा है it was thought, it was thought यह सोचा गया था कि डैट फ्रीडम यानी स्वतंत्रता and prosperity, dash that freedom and prosperity would spread gradually throughout the world. इसका क्या अर्थ होगा? एक एक चीज का अर्थ लिखेंगे, ठीक। अगर मैं थोड़ा जल्दीबाजी पढ़ रहा हूं तो आप बताइएगा, अगले वीडियो में बहुत थोड़ा धीरे पढ़ूंगा, ठीक। इट वाज थॉट यानी यह सोचा गया था, the freedom and prosperity, freedom का अर्थ होता है स्वतंत्रता और प्रोस्पेरिटी का अर्थ होता है समृद्धि, स्वतंत्रता और समृद्धि। आगे लिखा है would spread gradually throughout the world, यानी यह जो है एक व्यवस्थित प्रक्रिया के माध्यम से जो है वर्ल्ड, थ्रू आउट द वर्ल्ड लिखा ना, थ्रू एन ऑर्डरली प्रोसेस, यानी दुनिया भर में जो है ये फैल जाएगी। और आगे लिखा है ना एंड इट वाज होप्ड, यानी यह आशा की, डैट यहाँ पर लिखा है ना यह आशा की, इसके बाद देख देखिएगा यहाँ पर लिखा है तो यहाँ पर लिखा है दैट, यहाँ पर आगे लिखा है ना कि दैट क्रुएल्टी, तो क्रुएल्टी का मतलब क्या होता है, क्रूरता। और आगे लिखा है टाइनरनी, इसका अर्थ होता है अत्याचार, एंड जो है इनजस्टिस माने अन्याय, वुड कंटिन्यूअली डिमिस डिमिनिश, इसका अर्थ होता है ये कम होते जाएंगे, यानी ये लगातार क्या होते जाएंगे, कम होते जाएंगे। कुछ तो समझ में आया होगा, ये बात आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। अब इसमें लिखे गए प्रश्नों का हम क्या देंगे उत्तर। सबसे पहला प्रश्न इसमें बच्चों बन रहा है द ऑथर, यहाँ पर क्या लिखा है, the author said the latter part of his life because, यानी सेड नहीं है सैड, द ऑथर सैड यानी ऑथर जो है उदास था, क्यों? क्योंकि उसके जीवन का आखिरी हिस्सा जो था वो आखिरी हिस्सा क्या था, तो अभी आपको पता है कि बहुत दर्दनाक था। तो the world was painfully disturbed during the that period of time, तो ये आपका यहाँ पर इस प्रश्न का बन जाएगा उत्तर। अच्छा बच्चों, दूसरे प्रश्न का उत्तर क्या होगा? दूसरे प्रश्न का उत्तर होगा the victories of the past, यानी जो पास्ट यानी मतलब कि जो बीते हुए समय की जीते हैं वो आपकी क्या हैं, ये बात यहाँ पर ध्यान दीजिए, वो आपकी क्या है, प्रूव्ड द जो है टेम्परेरी इवेंट, यानी वो एक अस्थायी घटना होती है, ठीक, यही तो वहाँ पे आया था। उसके बाद आगे लिखा है बच्चों the word definite used in the passage mean, यानी डेफिनेट का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पर डेफिनेट का अर्थ देखिए, यहाँ पर हमने पहले लिखा है फाइनल, डेफिनेट का अर्थ क्या होता है, final, D definitive, sorry definitive है, डिफिनेटिव का अर्थ क्या होगा, फाइनल। तो इस तरह का आप अगर बनाकर पैसेज करते हैं तो मुझे लगता है कि कम अंग्रेजी आने के बाद भी आप पैसेज को पूरा का पूरा solve करके आएंगे। ऐसे और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।